Hello everyone, my name is Meet and you are watching technical government job all over India YouTube channel आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा important होने वाली है because आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं NHM की आई हुई नई जो विकैंसिस के बारे में जहां पे आप अल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं मेल और फिमल दोनों ही आपको कैसे इन विकैंसिस में अप्लाई करना है क्या क्या रिक्वाइड है इलिजिबिलिटी सारी चीजों को डिटेल में कवर करने वाले है सबसे ची बात ही है NHM की जो विकैंसिस आउट हुई है इसमें फ्रेश्य सप्लाई कर सकते हैं आपको यापका एक्जाइम नहीं होना है कोई फी पे नहीं करने है डिरेक्टरी आपके यहाँ पर हाइरिंग हो ली है कैसे किस बेसिस पे सारी चीजों को कवर करेंगे अगर यहाँ पर जॉब टाइप की बात करें विकेंसी कौन-कौन से आउट हुई है, पोस्ट वाइस क्या eligibility है, पोस्ट वाइस salary आपकी क्या रहने वाली है, कैसे आपको step-by-step यहाँ apply करना होगा, हर चीज को brief में cover करते जाएंगे, आपने वीडियो को starting center जरूर देखना है, क्योंकि वीडियो का हर एक पार्ट आपके लि वीडियो आ रही है, उसका notification आप तक सबसे पहने पहुंच जाए, बाकी देखिए, इस update के इलावा बहुत सारी department है, जिनकी वीकेंसी आउट हो चुकी है, आप अपनी qualification, अपनी city या फ्रेडिस्री के recording, हमारी जो official website है, इसको आप सीदा Google पर टाइप कर लेना, Google पर टाइप करेंगे, आपको पहली नबर पे साइट मिल जाएगी, वहाँ पे जितनी भी रिसेंटी वीकेंसी आई हुई है, इस बंद की, आप उसको चेक करके अप्लाइप कर सकने है, दो नोटिक तो आज ही अलग लग department के आया है, हमारी official site पे जाके, आप चेक करके इन वीकेंसी के ल कि आई हुई नई जौ विकेंसी के लिए कैसे अप्लाइप करना है, क्या क्या यहां पे requirement है, हर चीज को cover करेंगे, वीडियो को लास्ट आपने जरूर से देखना है, तो नहीं का सबसे पहला notification आया हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे, वीकेंसी कौन-कौन से post-wise क्या eligibility म मैं इसी वीडियो में बताने वाली हूँ, post office का, ठीक है, उसके लिए कैसे apply करना है, क्या क्या requirements है, तो overall यहां पे आपने से हर को apply कर सकता है, notification यहां पे देखिए, NHM मतलब, National Health Mission की तरह से, बिल्कुल fresh notification है, यह जो release होगा है, ठीक है, तो आपको यहां पे apply जरूर से कर लिन है, ठीक है, बहुत है, बहुत है, सिंपल सा procedure, आप ध्यान से समझ दीजिएगा, और यहां male and female बहुत है, बहुत अप्लाई यहां कर सकते है, सेल्दी के बार में बात करें, यहां पे 35,000 से 1,50,000 सेल्दी है, age limit यहां पे अलगल, post wise वेरी करता है, minimum आपकी 18+, जो भी minimum as per norms required है वो आपकी होगी, ठीक है, maximum की बात करें, यहां पे 48+, भी आपकी age आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि maximum जो age है, वो post wise वेरी करते है, किसी post के लिए 45 है, किसी post के लिए 50 तक भी है, वो depend करता है, post wise ही के, तो आप अपने recording बहुत चेक करकी apply कर लिए, next अगर यहां पे बात क है, चाहे undeserved है, चाहे reserved है, male है, female है, बिल्कुल free of cost आपको यहां पी apply करना होगा, उसके बाद हम यहां पे वेकैंसी चेक कर लिते हैं, कौन कौन सी वेकैंसी है, जो यहां पे आउट हुई है, तो यहां पे देखें कॉंसलर की वेकैंसी है, technical coordinator, project coordinator की वेकैंसी है, next है यहां पे senior consultant, उसके बाद consultant की वेकैंसी है, clinical psychologist की वेकैंसी भी यहां पे आउट हुई है, उसके बाद social worker and nurse की वेकैंसी यहां पे आउट हुई है, district program manager की वेकैंसी है, आपने देखा कितने टाइप की यहां वेकैंसी है, यहां पे freshness पे focus किया गया, freshness पे apply कर सकते हैं, experience रवाले करन है, यहां पे आप में से हर कोई eligible है, हर कोई वेकैंसी में apply कर सकता है, कोई exam नहीं है, कोई free नहीं है, अब यहां पे बात आती है, सबसे पहले apply कैसे करना है, selection आपकी इसमें कैसे होने वाली है, ठीक है, वो ध्यान से पहले समझेगा, उसके बाद मैं आपको second notification पे लेके जल कर सकते हैं, तो यहां पे इनोने क्या किया किया, कि आपको सीधा बुला लिया है, interview बेसे स्लेक्शन आइंट ज्वाहन जोने वाली है, तो काफी easily selection है, तो काफी easily selection होने वाली है, सीधा इन्टर्वी पे आपको जाना है, अलगल post wise इनोने date mention कर दी या, interview की, अलगल post wise आपको नोटिफिकेशन में सीधा मैंशन भी किया हूँ है इन्होंने यहां पर देखिए मैंशन किया है कि हमें एप्लिकेशन फॉर्मेट जो है वो इन्होंने नोटिफिकेशन के साथ दिया है मैं आपको दिखा दूंगी आगे ठीक है उसको आपको capital letters में fill करना है ठीक है यहां पर दो passport size photograph आपको attached यहां पर करनी होगी यहां पिसले यहां पह देखिए वन फोटोग्राफ आपको वहां पेस्ट करनी होगी ठीक है यहां पर आपको स्टैपल करनी है ठीक है स्टैपल करनी है ठीक है आप यह एप्लिकेशन फॉर्म के साथ उपर टॉप में यह अ लफ्ट साथ साथ लिखा हुआ है ठीक है वह आपको लिखना होगा अब यहां पर सेल्फ टेस्टी डॉक्मेंट आपको साथ में टैश करने जहां पर टेट वड का सर्टिफिकेट है ठीक है मार्क शीर या सर्टिफिकेट जो भी आपकी इसेंश या डिजारेबल क्वालिफिकेशन से वह आपको लिखना है अगर को एक्स्पिरिंस है वह आप लिख देना ठीक है अगर नहीं है तो आप चोड़िया अफ्रेश है ठीक है उसके बाद अगर को कैटेगरी से है तो आपको का सट्रिकर यहां पर लगगी घृए उसके बाद एसे बाद एसे डिप्लाइब था लरे अब बिल्कुल है अपने नियुकल अबने सात्व तक साथ ये जा तो है उसके भाद यहां पर लाज्ट मी । चले जानारेक्व अप्स्यक्राइशिय sinky यहां गया है तो किया हूई है और अब केया ह्रता है उंपर अपर ऐसए नियुक्ति'd अपनी देख के अप्लाई यहां कर सकते हैं तो पोस्ट वाइज देख लेना अलगले मैंशन किया है अब यहां पे दिखे इधर आपको पास्पोर से फोटोग्राफ अटैज करने है जो उन्होंने लिखा यहां पे पेस्ट कर देनी है इधर लेफ्ट साइड में आपको फोट अगर को एक्स्पिरिंस वह लिखे अगर अप फ्रेश तो अप्लाई आप यहां पे कर सकते हैं ब्लैंक चोड़ देना उसके वार मेलिंग अड्रेस आपको यहां लिखना है परमानेट एड्रेस आपको लिखना होगा रिकॉर्ड दोक्मेंट में आपको सब कुछ यहां पे सब्सक्राइब करना है यह तो पहला नोटिफिकेशन आपको चलते हैं इंडिया पोस मतलब पोस्ट ओफिस का जहां पर अप्लाई कर सकते हैं मेल एंड फिमल दोनों ही ठीक हैं यहां पर आपके लिए बहुत अच्छी आपॉर्चिनिटी है आपर यहां पर आपको पताया चाहिए पर पर प्टिकुलर क्वालिफेकेशन यहां पर जैसे ग्रैजूएट या पोस्ट ग्रैजूट डिप्लोमा रेल्वेंट सब्जेक्ट में वह अप्लाई यहां कर पाएंगे उसके बाद यहां पर आपकी जो पोस्ट वह कौन कौन सी है तो पोस्ट ऑफिस की यह जो कैटें के यहां पर ईयरी ऑन्ता की जो अफिस्ट के बात करें तो यहां पर आप ऐसे अपलाई कर सकते हैं यहां पर आप देखियो अगर बात करें सिर्फ आंडिजर्वड के लिए ही है मतलब यहां पर male candidate है ना जो उनके लिए सरफ fee है ठीक है undeserved के 100 रोपिस female की कोई फी नहीं है reserve के male candidate के लिए कोई फी नहीं है age limit के बाद के लिए minimum 18 max of 40 तक है आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं plus आपको relaxation यहां पर मिल रहा है OBC को 3 साल का SST को 5 साल का इसके इलावा यहां पर अगर आपको अगर आपको एक सर्विसमेन या फिर पी डड़ूडी कंडेट है उनको अलग से लेक्षिशन यहां पर 10-15 तक का मिल रहा है और job location आपके घर के पास ही मिलने वाली है कोई exam भी नहीं होना है सीधा selection आपकी हो रही है बात आती है अब यहां पर आपको से अप्लाइ कर सकते हैं इस notification के लिए अभी एक complete notification आना है जो कि इपार्टमेंट का हो प्राइवेट डिपार्टमेंट का हो कुछ भी आपको help चाहिए होती है आप मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक पर फॉलो कर सकते हैं हमारी टीम बैठ यह डेफिन कि आपको help मिलेगी तो comment आप जरू किया किजी जितने आप comment करेंगे तब ही आपको reservation मिलेगा नहीं तो आप अपने मन में doubt रखेंगे किसी भी notification के रिकार्डिंग वो doubt ही रह जाएगा और आप अपना dream job नहीं ले पाएंगे तो comment जरू किया किजी कुछ भी आपको help चाहिए होती है आज के लिए इतना ही next update मिलेंगे thanks for watching